यानि डैम कहां पर है? जवाब है भारत में। तमिल नाडु के तिरुचरा पल्ली जिले में कावेरी नदी पर बना कल्लनई बांध दुनिया में सबसे पहला है। ये बांध आज से लगभग दो हजार वर्ष पहले बनाए गया था। और ये आज भी जस्का तस है। कल्लनई बांध इस बात का जीता जाकता उधारण है कि भारत ये सभ्यता हजारों वर्ष से कितनी विक्सित रही है। आपको याद दिला दें कि 2000 वर्ष पहले अभी इसाई धर्म पैदा ही नहीं हुआ था। और इसलाम का तो अभी जन भी नहीं हुआ था। कल्लनई बांध का निर्मान चोलवंश के राजा करिकल ने कराया था। कावेरी दक्षिन भारत में सबसे तेज प्रवाह वाली नदी है। इसमें साल भर पानी रहता है। 2000 वर्ष पहले जब बड़ी बड़ी मशीने नहीं हुआ करती थी तब इस बांध को बनाना किसी आश्चर्य से कम नहीं है। कल्लनई बांध से तमिलनाडू के 10 लाख एकर खशेत्रों में किसानों को वर्ष भर सिचाई के लिए पानी मिलता है। इस बांध के कारण तमिलनाडू के बड़ी क्षेत्र में बार से बचाव होता है। कल्लनई बांध 329 मीटर लंबा, 39 मीटर चौड़ा और 5 दिशमलव 4 मीटर उचा है। वर्ष 1835 में अंग्रेज अफसर लौड मैकाले ने ब्रिटिश संसर में भारत की प्राचीन शिक्षा व्यवस्था पर एक रिपोर्ट पेश की थी। उसमें कल्लनई बांध के बारे में भी बताया गया था। मैकाले ने बताया था कि भारती गुरुकुलों में विज्ञान और इंजिनियरिंग की ऐसी शिक्षा दी जाती है जो पश्चिमी देशों के लिए असंभव है। मैकाले की इसी रिपोर्ट के बाद भारत की हजारों वर्ष पुरानी गुरुकुल प्रणाली को नश्ट करने की रणनीती बनाई गई थी। कल्लनई बांध आज भी सही सलामत है। देश के कई दूसरे क्षेत्रों में ऐसे प्राचीन बांध बने हुए है। लेकिन मैकाले की शिक्षा व्यवस्था का परिणाम है कि आज कई भारतियों को भी लगता है कि गरंग्रेज नहीं आए होते तो हम असभ्य होते।